अगर आप बच्चों के टिफ़िन के लिए परेशान हो रहे हो रहे हैं और उन्हें कुछ टेस्टी और अच्छा सा चटपटा खिलाना चाहते हैं तो ये रेसिपी आपके लिए आप भी ठूस सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आज हम आटे से और आलू से बहुत ही झकास ये रेसिपी बनाने वाले हैं, जिसे देख के आपके मुंह में पानी आ जाएगा। तो एक मीडियम साइज का आलू लेना है और उसे आपको गंजा कर देना है, मतलब कि छील लेना है सिंपल भाषा में। और उसके बाद आपको इसके पतले पतले स्लाइसेस ऐसे कट कर लेने हैं, जितना पतला हो सके उतना पतला आप इसके स्लाइसेस कट कर दीजिएगा, ठीक है। बस एक आलू, ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं लेना और मीडियम साइज़ का आलू लेना है। ये देखिए हो गया है। अब हम एक इससे छोटे से बाउल में निकालेंगे, इसमें नमक ऐड कर देना है आपको थोड़ा सा, दो से तीन चुटकी, दो से तीन चुटकी लाल मिर्च ऐड कर देनी है और इन्हें आपको टोस्ट कर लेना है, मतलब अच्छी तरह मिला लेना है, इक्वली सभी आलू पे ये लग जाना चाहिए, ऐसे आपको मिला लेना है, ठीक है। अब आपको एक बाउल लेना है, बाउल में आपको लगभग चार बड़े चम्मच आपको सूजी ऐड कर देनी है और लगभग उसका तीन गुना आपको गेहूं का आटा ऐड करना है। सिंपल मेजरमेंट बता दिया है मैंने आपको। फिर इसमें चॉप किया हुआ प्याज ऐड कर देंगे, चॉप की हुई शिमला मिर्च, दो चम्मच प्याज और दो चम्मच चॉप की हुई शिमला मिर्च, दो चम्मच आपको चॉप किया हुआ हरा धनिया डाल देना है। आप गाजर वगैरह डाल सकते हैं, आपके पास जो हरी सब्जी है। चिली फ्लेक्स, कुटी हुई लाल मिर्च एक चम्मच डाल देना है, आप चाहें तो लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हैं। ज़रा सा इसमें गरम मसाला डालना है, लगभग दो से तीन चुटकी, और दो से तीन चुटकी आपको हल्दी पाउडर डालना है। उसके बाद हम इसमें सोडा डालेंगे, खाने का सोडा होता है ना, वो भी आपको दो से तीन चुटकी आपको स्पिंच से ऐसे पिंच करके दो से तीन चुटकी डाल देना है। अकॉर्डिंग टू टेस्ट नमक ऐड कर देना है। उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे इसमें और इसे एक अच्छा सा बैटर बना लेंगे। इसकी थिकनेस ऐसी होनी चाहिए, पानी डाल डाल के आपको ऐसे कर दीजिए, देख लीजिए ऐसे अच्छी तरह देख लीजिए। चलिए ये घोल तो तैयार हो गया, दस मिनट के लिए रेस्ट दे दीजिएगा। तब तक हम दो से तीन चम्मच ऑयल ले लेंगे और ऑयल जब गर्म हो जाए चारों तरफ स्प्रेड कर लीजिएगा ऑयल को। उसके बाद ये हम चकरी बना लेंगे आलू की, जो भी आलू हमने रखे थे वो सब इसके ऊपर फैला देना है इक्वली। और उसके बाद जो बैटर हमने बनाया था वो भी इक्वली आपको चारों तरफ सारा बैटर इसके ऊपर डाल देना है, जो अभी हमने मिक्सचर बनाया था, ठीक है, सब ठीक है। और उसके बाद थोड़ा सा ऐसे इसे मूव कर लेंगे ताकि ये फैल जाए, नहीं होता है तो चम्मच से आप इसे अच्छी तरह चारों तरफ फैला लीजिएगा। उसके बाद आपको इसे ढक देना है, फ्लेम को आपको लो मीडियम रख देना है और लगभग तीन से चार मिनट, चार मिनट तक इसे पकने देना है ढक के। ऊपर की सतह ड्राई हो जानी चाहिए। तब आपको क्या करना है, मैंने पिछली बार एक रेसिपी बनाई थी जो अभी ख़राब हो गई थी, तो इस बार मैं ख़राब होने नहीं दूंगा। एक प्लेट लेनी है, प्लेट के ऊपर आपको गैस बंद करके इसे ऐसे फ्लिप कर देना है, ठीक है। और फिर से हम पैन रख देंगे, पैन के फिर हम ये स्लाइड करके और ये जो हमने बनाया है वो हम इसके ऊपर डाल देंगे। सिंपल है, कोई झंझट नहीं होगा पलटने में। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे, आप चाहें तो बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑयल को आपको चारों तरफ ऐसे स्प्रेड कर लेना है। हम्म।
और इसे आपको फिर से तीन से चार मिनट तक बिना ढके पकने देना है, अच्छी तरह क्रिस्प होने देना है। पीछे की तरफ से आप चेक कर सकते हैं बीच बीच पे। और बस इसे आप ऐसे ही तवे के ऊपर से ऐसे ही आपको एक प्लेट में निकाल लेनी है। ऊपर से थोड़ा सा हम हरा धनिया डाल देंगे ताकि देखने में थोड़ा अच्छा लगे। और इसे आप हरी चटनी और हरी चटनी के साथ या टोमेटो केचप के साथ इंजॉय कर सकते हैं। बहुत अच्छी रेसिपी है, बच्चों को बहुत पसंद आएगी और झट से बन भी जाती है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बताइएगा कैसी बनी आपकी recipe. Thank you so much for watching. कल फिर मिलता हूँ।